आज तक की सबसे ज़बरदस्त कलर जो कि अभी सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में ये कलर चल रहा है और अंदर में हम यूज करेंगे आज प्लास्टिक पेंट। जी हाँ दोस्तों, चलिए आज हम पूरा फुल प्रोसेस बताते हैं। 20 लीटर बाल्टी में कितना पानी यूज करें और कितना एरिया कवरिंग होता है, सारे कुछ इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक करके और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा तर आप देख सकते हैं इस रूम के अंदर आज हम कलर करने वाले हैं। वैसे छत में भी अलग पीओपी पेंटिंग होने वाला है, अलग अलग कलर कलर सब। और रूम के चारों साइड दीवार में हम आज कलर करने वाले हैं, फटाफट करेंगे। और ये रूम सब भी देख लीजिए, बाहर सब ये बेड़ा सब में कुछ अलग कलर करेंगे और रूम के अंदर एक कलर ही करेंगे। और पीओपी डिजाइन सब जो है कुछ अलग हट के करेंगे। तो आज सारे कुछ इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों दिखाते हैं डब्बा। तो ये रहा दोस्तों इंडिगो का एक्सटीरियर इमल्सन गोल्ड सीरीज। तो हमने 20 लीटर की बाल्टी जो कि कलर बना के लेके आए हैं, जिसका कलर कोड एक छत्तीस चार है, जो कि आप देख सकते हैं। ये रहा ब्लू में लाइट कलर, आप इसे जामुनी कलर भी बोल सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं एक छत्तीस चार कलर कोड है इंडिगो का। तो इंडिगो में हम आज यूज करने वाले बहुत दोस्तों ये पेंट अंदर यूज नहीं करते हैं। ये पेंट हम इसलिए अंदर यूज करते हैं ताकि इसके ऊपर दाग धब्बा आसानी से मिट जाता है, फिनिशिंग उतना तो नहीं आता है पर बहुत अच्छा होता है। ये बहुत ज़्यादा पकड़ वाला पेंट है, ये प्लास्टिक पेंट है। तो इसमें दोस्तों बाल्टी खोलते ही आप देख सकते हैं सौ रुपया का इसमें टोकन भी रहता है, पर नया बाल्टी में अभी स्कैन करने वाला सिस्टम आ गया। तो चलिए दोस्तों पहले पूरा बाल्टी को अच्छी तरह से हाथ डाल के मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि ये कंप्यूटर से कलर बना जाता है। तो आधा आधा बाल्टी में हम पलट लिए और उसके बाद आप देख सकते हैं जो पूरा 20 लीटर हम बना रहे हैं। तो 20 लीटर में दोस्तों हम अभी साढ़े आठ या नौ लीटर तक ही पानी यूज करेंगे, क्योंकि ये एशियन की एपेक्स के रेंज में ये पेंट है। वही पेंट जो कि एशियन में एपेक्स प्लास्टिक पेंट बोलते हैं, बस सेम वही इंडिगो में ये एक्सटीरियर इमल्सन है, जो कि बाहर फिनिशिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। बस अंदर हम इसलिए यूज कर रहे हैं ताकि उसके ऊपर दाग धब्बा और बच्चे सब गांव में बहुत हाथ होथ लगा देने के कारण बहुत निशान आ जाता है। इसके ऊपर दाग धब्बा लगाने के बाद जो है इस पे पानी से अच्छी तरह से सफाई कर लीजिए, बस साफ़ हो जाता है कपड़े भिंगा के। तो हमने सब कुछ इसमें पानी भी मिक्स कर लिए। 20 लीटर में दोस्तों जो है 8 से 9 लीटर तक पानी यूज किए और उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स करके फेंटा मार लीजिए और उसके बाद करना स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं ब्रश से हम चेक कर रहे हैं, तो ब्रश से देख सकते हैं नहीं मोटा और नहीं पतला, बस मीडियम में बन चुका है। तो चलिए दोस्तों अब फटाफट यूज करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम रोलर लेंगे। ये 8 इंच का रोलर है जो कि इसके डंडे में लगाने वाले पीछे से छेद होता है। तो हम बड़ा डंडा एक लिए हैं जो कि आप देख सकते हैं, बस गांव की जो है कहावत में है जो देसी जुगाड़, बस वही हम सिस्टम आज यूज किए हैं। तो बड़े बड़े डंडा से लगा के और ऊपर से नीचे एक ही बार में हम दीवार एक कर लेते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। तो फटाफट करना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं जो ऊपर से लेके नीचे तक जो है एक ही बार में इस तरह से हो जाता है। अगर ब्रश से हम यूज करते हैं तो आधा आधा दीवार होता, पर उसमें जोड़ का निशान बहुत आ जाता है, पर उसमें 3-4 कोट लगाना पड़ जाता है। अगर रोलर से हम इसी तरह ऊपर से नीचे तक लगाते हैं, ऊपर नीचे ब्रश से धार कटिंग कर लेते हैं, तो इससे बहुत अच्छा होता है, पेंट का भी बचत होता है और टाइम का भी बचत होता है। तो बहुत ही आसानी से हम कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं पूरी दीवार सिंग, सिंगल कोट आज हम करने वाले हैं। तो देख सकते हैं बस सेम इसी तरह अगर जहां नुक्कड़ सब पे बच जाता है करने के लिए, वहां पर आप ब्रश से कटिंग कर लेते हैं। बस स्कार्टिंग के ऊपर, वो छत के नीचे, बस इस जगह सब पर जो है हम ब्रश से कटिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं बस इसी तरह। और नीचे में छींटा पड़ गया तो ये जल्दी से आप इसके करने के बाद आप पानी से सफाई कर लीजिए, आराम से निकल जाता है। तो देख सकते हैं ऊपर भी कटिंग हो रहा चुका है, इसी तरह करना होता है कटिंग। तो दोस्तों अभी कहीं कहीं गीला है, देख सकते हैं बहुत जोड़ का निशान आ रहा है, दीवार पर भी देख सकते हैं। तो हमने सिंगल कोट अभी लगा लिए हैं, डबल कोट छत फाइनल करेंगे, उसके बाद डबल कोट करेंगे। तो अभी दीवार अच्छी तरह से सूखा नहीं, देख सकते कितना जोड़ का निशान आ रहा है। तो चलिए अब फटाफट दिखाते हैं। तो अब देखिए ये एक दिन के बाद सूख गया अच्छी तरह से, तो पर भी अभी भी जोड़ का निशान है थोड़ा सा, डबल करने के बाद बस ये निशान मिट जाएगा। तो छत क्लियर करेंगे, उसके बाद जो है दीवार भी चारों क्लियर करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में भी लेके आएंगे तो छत में पेंटिंग कैसे किया जाता है और पीओपी भी अलग-अलग कलर करेंगे। और ये बाहर वाला दीवार जो है इसका भी वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, ये भी बन चुका है और इसके बारे में भी हम पूरा डिटेल से दिखाएंगे आप लोग को। तो देख सकते हैं दोस्तों रूम बाय रूम हम क्लियर कर चुके हैं। 20 लीटर मुझे 4 रूम 12 बाय 12 कमरे हो गए, डबल कोट हो जाना चाहिए बस इतना के लिए।
हम चार लीटर सॉरी दोस्तों बीस लीटर पेंट लाए थे। तो दोस्तों देख सकते हैं पूरा क्लियर हो चुका है, बाहर भी क्लियर हो चुका है। अभी सिंगल कोट डबल कोट करने करेंगे तो फिर भी हम वीडियो लेके आएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और क्या जानकारी मिला इसके अंदर तो वो भी बताइए दोस्तों। और आगे आप क्या देखना चाहते हैं उसके लिए भी जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।